नमस्कार, मैं मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन का विशेष कार्यक्रम janta junction show. इस कार्यक्रम का पहला दिन है तो सबसे पहले आपका परिचय इस कार्यक्रम से करा देता हूं। पहले हम लोग केवल बिहार से जुड़ी खबरों को ही आपसे साझा करते थे, लेकिन अब हमने सोचा कि रोज रात को आठ बजे janta junction show नामक कार्यक्रम के माध्यम से आपको बिहार के साथ-साथ देश की भी बड़ी खबरों से रूबरू कराया जाए। देश की वो बड़ी खबरें इसमें शामिल होंगी जो किसी भी प्रकार से बिहार की राजनीति या फिर यहाँ के लोगों को राजनीतिक रूप से प्रभावित कर रही हो। इसके अलावा बिहार को किसी भी रूप से प्रभावित करने वाली खबरें भी इस शो का हिस्सा रहेंगी। यह एक शाम का शो होगा जो प्रतिदिन सोमवार से शुक्रवार तक रात आठ बजे आएगा। सबसे पहले बता देते हैं कि आज हम किन खबरों के बारे में बात करने वाले हैं। सबसे पहला है corona vaccine को लेकर मचा बवाल। दूसरा खबर है कोरोना के बीच Bird Flu को लेकर हुए अलर्ट के बारे में। बताएंगे कि आखिर Bird Flu क्या होता है और कैसे राजस्थान तथा मध्य प्रदेश में सैकड़ों पक्षियों की जान इसकी चपेट में आने से चली गई है। तीसरा खबर है रॉबर्ट वाड्रा की बेनामी संपत्ति से जुड़ा हुआ। आज रॉबर्ट वाड्रा से पूछताछ करने आयकर विभाग की टीम उनके घर पहुंची थी। बताया जा रहा है कि आयकर विभाग की तरफ से रॉबर्ट वाड्रा को नोटिस भेजा गया था, लेकिन वे खुद आयकर विभाग के दफ्तर नहीं पहुंचे, जिसके बाद विभाग खुद उनके घर पहुंच गया। चौथा खबर पश्चिम बंगाल की राजनीति से जुड़ा हुआ है, लेकिन बिहार के राजनीति के लिहाज से भी उतना ही महत्वपूर्ण है। पड़ोसी राज्य होने के नाते वहां के राजनीतिक हलचल का सीधा असर बिहार पर होता है। तो वहीं इस बार जदयू बार-बार भाजपा को बंगाल चुनाव के नाम पर आंख दिखा रही है। तो आइए शुरू करते हैं corona vaccine से। सबसे पहले तो corona vaccine को लेकर सोशल मीडिया पर एक अफवाह फैलाई जा रही है कि इसको लगवाने के बाद इंसान नपुंसक हो जाएगा। स्वास्थ्य मंत्रालय ने इसका खंडन भी कर दिया है। उसके बावजूद भी सोशल मीडिया पर अफवाहों का बाजार खूब गर्म है। तरह-तरह की बातें बनाई जा रही हैं। डीसीजीआई यानी कि drugs controller general of India ने भी इसका खंडन किया था। डीसीजीआई ने साफ-साफ कहा है कि टीका लगवाने के बाद इसका हल्का साइड इफेक्ट दिख जाता है। डीसीजीआई ने साफ-साफ कहा है कि टीका लगवाने के बाद इसका हल्का साइड इफेक्ट दिख सकता है, जैसे हल्का बुखार, हल्का दर्द और थोड़ी बहुत एलर्जी जैसी स्थिति बन सकती है, लेकिन यह सब सामान्य बात है, इससे किसी को भी घबराने की कोई जरूरत नहीं है। अफवाहों का बाजार कहां से शुरू हुआ, सबसे पहले इसे समझिए। सबसे पहले सोशल मीडिया पर यह बात होनी शुरू हुई थी कि कोरोना के वैक्सीन में सुअर के मांस का इस्तेमाल किया गया है। ऐसा लिखा जा रहा था कि corona vaccine को बनाने में सुअर के मांस से निर्मित कुछ वस्तुओं का प्रयोग किया जा रहा है। हालांकि बाद में corona vaccine बनाने वाली कंपनियों ने इसका खंडन कर दिया, लेकिन एक बात तो सच है कि कुछ कंपनियां वैक्सीन को सुरक्षित रखरखाव के लिए सुअर के मांस से बड़े बने जिलेटिन का प्रयोग कर रही हैं। अब इसके बाद आया नपुंसक वाला थ्योरी।
पहले अखिलेश यादव ने वैक्सीन पर खुद सवाल उठाया और कहा कि वह इस वैक्सीन का उपयोग नहीं करेंगे, तो वहीं इसके बाद उन्हीं के पार्टी के एक एमएलसी साहब ने बयान दे दिया कि हो सकता है यह वैक्सीन आपको नपुंसक बना दे। इसके बाद कोरोना वैक्सीन के ट्रायल पर सवाल उठाए जाने लगा। कांग्रेस के बड़े नेता शशि थरूर ने कहा कि वैक्सीन अभी तीसरे चरण के परीक्षण में है और ऐसी स्थिति में टीका लगाने की अनुमति देना खतरनाक हो सकता है। अब सरकार की तरफ से बार-बार यह भरोसा दिलाया जा रहा है कि वैक्सीन पूरी तरह से सुरक्षित है और इसका कोई साइड इफेक्ट भी नहीं है। भाजपा नेता कांग्रेस पर अब निशाना भी साध रहे हैं। आपके मन भी सब मन में भी सवाल आ रहा होगा कि यह वैक्सीन कितना कारगर हो सकता है। कंपनियों की तरफ से बताया जा रहा है कि यह टीका सत्तर फीसदी से ज्यादा कारगर है। अब इसके बाद सबसे बड़ा सवाल आता है कि क्या वैक्सीन लगवाने के बाद कोई व्यक्ति कोरोना से संक्रमित नहीं होगा? तो इसका जवाब है कि टीका लगवाने के बाद भी व्यक्ति कोरोना से संक्रमित हो सकता है। इसके बाद बड़ा सवाल आता है कि क्या कोरोना का वैक्सीन सभी व्यक्तियों को मुफ्त लगाया जाएगा? तो इसका जवाब है कि डॉक्टरों के साथ-साथ तीन करोड़ अन्य वर्करों को मुफ्त लगाया जाएगा, लेकिन आम जनता के लिए कुछ साफ नहीं हुआ है। हमारा आपसे सलाह रहेगा कि सोशल मीडिया पर फैल रही अफवाहों से सावधान रहें और सरकार पर भरोसा रखें। अब आते हैं दूसरे खबर पर। मध्य प्रदेश और राजस्थान में सैकड़ों की संख्या में पक्षियों की मृत्यु हुई है। मृत्यु के बाद पता चला कि यह सब बर्ड फ्लू के चलते हो रहा है। कुछ ऐसा ही खबर हिमाचल से भी आया, जहां सत्रह सौ पक्षियों की मौत हो गई है। अब जिस वायरस के चलते बर्ड फ्लू होता है उसका नाम एवियन इन्फ्लुएंजा वायरस एच फाइव एन वन है। बर्ड फ्लू के मद्देनजर केंद्र के साथ राज्य सरकारों ने भी अलर्ट जारी किया है। झारखंड सरकार भी बर्ड फ्लू को लेकर अलर्ट पर है। बर्ड फ्लू इंसानों में पक्षियों से फैलता है, खासकर मांसाहारी खाने वालों को इसका ज्यादा खतरा रहता है। यह वायरस आमतौर पर पहले मुर्गियों में फैलता है और फिर उसके जरिए सीधे इंसानी शरीर में पहुंच जाता है। यह वायरस इंसानों में आंख, नाक या फिर मुंह के जरिए फैलता है। यह इतना खतरनाक होता है कि यह किसी इंसान की जान भी ले सकता है। तीसरा खबर रॉबर्ट वाड्रा से जुड़ा हुआ है। बेनामी संपत्ति के मामले में रॉबर्ट वाड्रा से पूछताछ करने आज आयकर विभाग के अधिकारी उनके घर पहुंचे थे। बताया जा रहा है कि आयकर विभाग की तरफ से पहले ही रॉबर्ट वाड्रा को नोटिस जारी किया गया था, लेकिन वे आयकर विभाग के दफ्तर नहीं पहुंचे थे। यह पूछताछ रॉबर्ट वाड्रा के फरीदाबाद और बीकानेर जमीन घोटाले से जुड़ा हुआ है। रॉबर्ट वाड्रा की कंपनी पर आरोप है कि उसने उनहत्तर दशमलव पांच पांच हेक्टेयर जमीन बहत्तर लाख रुपए में खरीदी थी और फिर इसे दूसरी कंपनी एलेगेनी फिनलेज को पांच दशमलव एक पांच करोड़ रुपए में बेच दिया था। रॉबर्ट वाड्रा पर इन सब के अलावा मनी लॉन्ड्रिंग का भी आरोप है। रॉबर्ट वाड्रा पर लंदन में एक दशमलव नौ मिलियन पाउंड का घर खरीदने का भी आरोप है। फिलहाल वे अग्रिम जमानत पर जेल से बाहर हैं। चौथा और आखिरी है पश्चिम बंगाल से जुड़ा हुआ। इस बार ममता बनर्जी भाजपा पर बंगाला संस्कृति को लेकर निशाना लगा रही हैं। उनका कहना है कि भाजपा को यहाँ की संस्कृति के बारे में कुछ भी नहीं पता है। अब भाजपा ने इसका जवाब देने के लिए स्वामी विवेकानंद और सुभाष चंद्र बोस पर कई सारे कार्यक्रमों को आयोजित करने जा रही है।
बारह जनवरी को विवेकानंद जयंती है। भाजपा इसे हिंदुत्व के साथ साथ इस बार बंगाल के मद्देनजर भी भुनाना चाहती है। भाजपा स्वामी विवेकानंद के सहारे ममता बनर्जी पर हिंदुत्व और वहां की संस्कृति दोनों को लेकर हावी होना चाहती है। इसके अलावा तेईस जनवरी को जब सुभाष चंद्र बोस की जयंती मनाई जाएगी तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खुद बंगाल जाएंगे। ममता बनर्जी जब भाजपा पर बाहरी होने का आरोप लगा रही हैं तो भारतीय जनता पार्टी अपने संस्थापक श्यामा प्रसाद मुखर्जी को आगे कर रही है। इन सब के अलावा रविन्द्रनाथ टैगोर पर भी भारतीय जनता पार्टी लगातार कार्यक्रम कर रही है। बिहार में जनता दल यूनाइटेड भी बंगाल चुनाव के हिसाब से तैयारी कर रही है। जदयू लगातार भाजपा को आंख दिखा रही है कि बंगाल चुनाव में वह अकेले चुनावी मैदान में उतर सकती है। अगर सारी चीजों को हटाकर बंगाल की राजनीति को देखें तो विशेषज्ञों का मान, मानना है कि इस बार नरेंद्र मोदी का क्रेज हर बार के मुकाबले बंगाली युवाओं में कुछ ज्यादा ही है और यही बात ममता बनर्जी के लिए सरदर्द बना हुआ है। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो शेयर कीजिए, Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कीजिए, Youtube पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं फिर बहुत जल्द अगले वीडियो में। कैमरे के पीछे खड़े हैं वरुण झा और मैं मोहित कुमार सिंह। धन्यवाद।